हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग हिस्ट्री का बहुत थोड़ा सा हम लोग पार्ट देखने जा रहे हैं। हिस्ट्री में अगर जो हम लोग बात करें तो वैसे तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हम लोगों को क्या करना रहता है कि एक तो एंशियंट, मिडिवल एंड मॉडर्न, ठीक है, ये तीन जो हिस्ट्री हैं, क्योंकि इतना बड़ा टाइम फेज है उसको तीन पार्टों में डिवाइड किया गया है, ancient history, medieval history and modern history. तो इन तीनों के बारे में हम लोगों को फुली तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से हम लोगों को पढ़ना होता है और बहुत ही अच्छे लेवल से पढ़ना होता है, जिससे कि अगर जो कोई भी कंपटीशन हो, चाहे हाई लेवल का हो और चाहे लो लेवल का हो, वो हमारे जो क्वेश्चंस अगर जो हिस्ट्री से आएँ तो हमसे बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाएँ। वो चाहे एमसीक्यू हो, it means of multiple choice questions, जिसमें चार ऑप्शन दिए रहते हैं, आपको टिक करने होते हैं, चाहे वो वाले हों और चाहे फिर मेंस राइटिंग में आए, जैसे कि सब्जेक्टिव, इट मीन्स अगर जो कोई क्वेश्चन दिया गया है तो उसका आपको आंसर लिखना है, 250 वर्ड्स हो गया, 150 वर्ड्स हो गया, तो हम लोग इस लेवल पर पढ़ेंगे जिससे कि आपको अगर जो आप एग्जाम में बैठें तो वहाँ पर अगर जो क्वेश्चंस आए तो ईजिली आपसे हैंडल हो जाएँ, ठीक है। तो फिर इसमें वैसे अगर जो बात करने को कह दी जाए तो वैसे तो बहुत ही ये बड़ी है पूरी हिस्ट्री फुल अगर जो हम लोग पढ़ें, बट आज हम लोग जो थोड़ा बहुत पढ़ने जा रहे हैं वो क्या पढ़ने जा रहे हैं, causes of origin of Buddhism and Jainism. इसका मतलब जो बौद्ध धर्म है, बुद्धिज्म है, और जो जैन धर्म है, जैनिज्म है, तो इसका जो ओरिजिन हुआ है, इट मीन्स ऑफ ये जो आए हैं इंडिया में, इसके पीछे का रीजन क्या है। जैसे कि किसी ना किसी चीज़ का हर एक अगर जो कोई चीज़ आप लें तो उसका कोई ना कोई रीज़न होता है इमरजेंस का, ओरिजिन का। जैसे कि अगर जो हम लोग बात करें कि हम लोग अगर जो गुलाम हुए, इट मीन्स ऑफ अगर जो इंग्लैंड या ब्रिटेन वालों ने हम लोगों को अगर जो कॉलोनी बनाया है तो इसके पीछे भी रीज़न है, वो चाहे ज्योग्राफिकल रीजन हो, इकोनॉमिकल रीजन हो, हमारे यहाँ का सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है कि हम उनसे टकरा पाएँ, या हम लोगों का जो उस टाइम का जो रेनेसेंस है, इट मीन्स ऑफ इंटेलिजेंस है, जो राष्ट्रवाद है, वो सारी भावनाएँ हमारे यहाँ पर हमारे जो लोग हैं उनमें नहीं पनपी थी, तो ये सारे रीजन हैं कि हम लोग कॉलोनी बन गए, ठीक है। तो इसका मतलब है कि कोई भी अगर जो चीज़ आ रही है तो उसका कोई ना कोई कॉज होता है, रीजन होता है। ऐसे ही अगर जो बौद्ध धर्म आया या जैन धर्म आया तो उसका ओरिजिन कैसे हुआ, उसके पीछे के कॉजेज क्या क्या हैं। तो हम लोग फर्स्ट पॉइंट अगर जो देखें, post Vedic society was clearly divided. It means of अगर जो हम आप लोगों ने ये सुना होगा वैदिक एज के बारे में, ठीक है। अब जो ये वैदिक एज के बारे में it means of जब हमारे लोगों के वेद लिखे गए थे, तो ये वेद हैं कितने, ये भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो ऋग्वेद हो गया, ठीक है, अथर्ववेद हो गया, यजुर्वेद हो गया, सामवेद हो गया, it means of चार वेद हैं। अब उनमें से क्या कहा जाता है, उसी एज को वैदिक एज बोल दिया जाता है। तो वैदिक एज में बहुत सारी चीजें हुई, ठीक है। फिर उसके बाद जो एज I उसको हम लोग बोलते हैं पोस्ट वैदिक एज, ठीक है। तो पोस्ट वैदिक एज तक आते आते जो हिंदू धर्म था, तो हिंदू धर्म ने क्या किया कि जो लोग हैं उनको, लोगों को अपनी सोसाइटी को क्लियरली डिवाइड कर दिया चार ग्रुप्स में। एक को हम लोग क्या बोलते थे, ब्राह्मण, ठीक है, दूसरे को क्या बोलते थे, क्षत्रिय, तीसरे को क्या बोलते थे, वैश्य, और चौथे को क्या बोलते थे, शूद्र। इसका मतलब है, अगर जो बहुत अच्छी तरीके से हम लोगों को समझना हो तो देखिए, जब हमारा लोगों का ये था ऋग्वेद, ठीक है, तो ऋग्वेद जो है, ऋग्वेद में भी ये बताया गया है कि यहाँ के जो लोग हैं वो चार पार्टों में डिवाइडेड हैं। चार पार्टों में डिवाइडेड का मतलब क्या है कि जो सबसे अपर क्लास है उसको हम लोग ब्राह्मण कहते थे, जो उसके बाद जो क्लास है उसको क्षत्रिय कहते थे, उसके बाद जो क्लास आई उसको वैश्य कहते थे, और जो सबसे बाद या सबसे निचले स्टेप पे जो लोग होते थे उनको नाम दिया जाता था शूद्र। लेकिन एक अच्छी बात यह थी ऋग्वेद के टाइम की कि यहाँ पर क्या होता था, जैसे कि आपको मैं एग्जांपल दूं तो एक माँ और उसके चार बेटे। अब एक माँ के अगर जो चार बेटे हैं, पहला जैसे मैं मान लेता हूं कि जो बड़ा वाला बेटा है वो टीचिंग करता है या नॉलेज के वर्क से जुड़ा हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो सेकेंड नंबर वाला जो बेटा है वो युद्ध वगैरह लड़ने के लिए जाता है, ठीक है। जो थर्ड नंबर वाला बेटा है उस माँ का, वो क्या करता है, ट्रेडिंग, मतलब व्यापार वगैरह जो है इनमें संलिप्त रहता है। और जो चौथे नंबर का जो उस माँ का बेटा है वो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ या इन सब जो निचले लेवल पे जो काम होते हैं उनमें लगा हुआ रहता है, ठीक। तो ये चार हो गए। तो उस टाइम पर क्या था कि एक ही माँ के चार बेटे, ठीक है, जो जो वो काम कर रहे हैं, जो जो वो वर्क कर रहे हैं, अपने कर्म के अनुसार उनको चार वर्गों में रख दिया जाता था। तो क्योंकि वो जो माँ थी उसका जो बड़ा बेटा था वो नॉलेज या टीचिंग से जुड़ा हुआ था, तो वो हो गया ब्राह्मण, ठीक है। जो दूसरा जो बेटा था सेकंड नंबर वाला, वो युद्ध वगैरह लड़ने जाता था, तो वो हो गया क्षत्रिय। तीसरे नंबर का जो बेटा था वो ट्रेडिंग या व्यापार से जुड़ा हुआ था, तो वो हो गया वैश्य। और जो चौथे नंबर का अगर जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज, एग्रीकल्चर इतनी नहीं होती है, तो फिर क्या है कि अगर जो पशु या एनिमल हस्बेंड्री है उसको बाहर ले जाना, ग्रेजिंग चरवाने वगैरह के लिए चारागाह को तलाश में जाना, तो वो जो चौथा बेटा है ये सब काम करता है, तो वो हो गया शूद्र।
इसका सिंपल सा मतलब है कि ऋग्वेद के टाइम पर जो ये डिवाइडेशन ऑफ, ये जो ये जो डिवाइड किया गया था कम्युनिटी को या लोगों को, ये कर्म आधारित था। मतलब आप अगर जो जैसा कर्म करेंगे वैसे ही वर्ण में आपको रख दिया जाएगा। नॉलेज से जुड़े हैं तो ब्राह्मण, युद्ध से जुड़े हैं तो क्षत्रिय, और अगर जो ट्रेडिंग या व्यापार से जुड़े हैं तो वैश्य, और अगर जो ग्रेजिंग एक्टिविटीज या फिर एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज से अगर जो आप जुड़े हैं तो आपको शूद्र मान लिया जाएगा। इसका मतलब वहां पर कास्ट या जाति आधारित जो वर्ण को बांटा गया था, जाति आधारित नहीं बांटा गया था, कर्म पर आधारित वहां पर डिवाइडेशन था, ठीक है। लेकिन जब आगे बढ़े, जब पोस्ट वैदिक एज I, तब धीरे धीरे क्या हो गया, कर्म आधारित नहीं, अब क्या हो गया कि वहां पर जैसे कि एक माँ है, ठीक है, अब उसका एक बेटा है, ठीक है, वो बाई चांस वो जो माँ है और उनका जो उनके जो हस्बैंड हैं वो टीचिंग एक्टिविटी से जुड़े हैं तो वो लोग ब्राह्मण हैं। लेकिन अब इनका जो बेटा है अगर जो वो शूद्रों वाले काम भी करता है, लेकिन अब इसको शूद्र नहीं कहा जाएगा। क्यों? क्योंकि इनके माँ बाप जो हैं वो ब्राह्मण हैं, तो हेरिडेटरी तरीके से, मतलब अनुवांशिक तरीके से इनको भी क्या मान लिया गया, ब्राह्मण ही मान लिया गया, ठीक। तो मतलब अब धीरे धीरे क्या हो गया, ये जो वर्ण व्यवस्था वाला जो जो चीजें हैं ये कास्ट या जाति आधारित हो गई, जो कि पहले कर्म आधारित थी। मतलब हमारी जो सोसाइटी है उसमें ये एक बुरी बात आ गई। तो वही हमने लिखा है फर्स्ट पॉइंट कि पोस्ट वैदिक सोसाइटी में क्या हो गया कि ये हमारे यहाँ के लोगों को चार वर्ग में डिवाइड कर दिया गया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। उसके बाद क्या हुआ कि वैदिक एज में क्या चलता थे कि बहुत सारे रिचुअल्स या बहुत सारी प्रथाएं चलती थीं, ठीक है, बहुत सारी प्रथाएं हो गई, सेक्रीफाइसेस हो गए, it means of यज्ञ, यज्ञों में बलि देना, ठीक है। अब वहां पर अगर जो कोई मंत्र पढ़ रहा है तो पंडित जी ही पढ़ेंगे और कोई नहीं पढ़ेगा, because पंडित जी ने ये कह के रखा है जब हम मंत्र पढ़ेंगे तभी आप जो गॉड है या भगवान तक तब तभी आपकी बात पहुंचेगी, अदरवाइज नहीं पहुंचेगी। तो बहुत सारे कॉम्प्लेक्स रिचुअल्स या प्रथाएं, बहुत सारे सेक्रीफाइसेस या यज्ञ, बलियां, ये सब उस टाइम पर चल रही थी। उसके बाद superstitious beliefs and mantras confuse the people. अब वहां पर जो पीपल थे वो बहुत कंफ्यूज्ड हो रहे थे, क्योंकि बहुत अंध धारणाएं बना ली गई थी कि जब तक अगर जो आ, आ, अगर जो फायर है या अग्नि जल रही है तो वहां पर जो आहुति, मतलब जो आप लोगों को जो यज्ञ वगैरह देखते होंगे तो वहां पर बोला जाता है स्वाहा, मतलब ये डाल दिया गया चावल या जो कुछ, तो वो पंडित जी डालेंगे तभी वो वहां तक पहुंचेगी, अदरवाइज नहीं पहुंचेगी। मतलब उन्होंने अपना एक एकाधिकार बना लिया पंडित जी ने कि जब हम करेंगे तभी गॉड से जुड़ पाओगे आप लोग, अदरवाइज नहीं जुड़ पाओगे। इससे जो लोग हैं जो निचले जो लोग हैं, जैसे शूद्र हो गए, वैश्य हो गए, तो इन लोगों के मन में ये पहली बात तो इनको वो लोग राइट ही नहीं देते थे कि आप पहले इस प्रोफेशन में आ पाओ, या बहुत सारी चीज़ें थी जिससे शूद्रों को तो शामिल में मतलब शूद्र और महिलाओं को शामिल होने से रोका जाता था यज्ञ में या इनके जो संस्कार होते थे उनमें, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, अब जो महिलाएँ हैं या शूद्र हैं उनमें एक लड़ने की प्रवृत्ति जगेगी कि हम क्यों नहीं ये चीज़ कर सकते। तो अब अगर जो सोचो कि कोई एक ऐसा व्यक्ति आ जाए और वो ये कहे कि ये जो वर्ण सिस्टम है ना, ये पूरा बेकार है, ये कुछ भी नहीं है, तो सीधी सी बात है बहुत सारे लोग इन्फ्लुएंस्ड हो जाएँगे उससे, क्योंकि उन लोगों को अब फायदा दिखेगा। जो भी पर्सनालिटी या जो भी व्यक्ति ऐसा बोल रहा होगा कि वर्ण व्यवस्था बेकार है, क्योंकि अगर जो वैश्य लोगों को भी थर्ड नंबर पे रखा गया, क्षत्रिय को सेकंड नंबर पे रखा गया, ब्राह्मणों ने अपने आप को फर्स्ट पे रख लिया, ठीक है। अब ये जो लोग हैं, ये जो क्षत्रिय हैं, वैश्य हैं, शूद्र हैं, इनसे नाराज हैं ब्राह्मण से कि इनके पास देखो ना इतनी ज़्यादा पैसे की पावर है, ना ये हथियार लड़ने जाते हैं, कुछ नहीं, लेकिन पहले नंबर पे बैठे हुए हैं। तो अब अगर जो कोई ऐसा इंसान आ जाए कि कहे कि जो वर्ण व्यवस्था है ये बेकार है और वर्ण व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए, तो वो सारे लोग उसको पकड़ लेंगे या उसकी बातों को सुनेंगे। तो ऐसा ही अगर जो गौतम बुद्ध ने अगर जो कह दिया कि वर्ण व्यवस्था बेकार है, सीधी सी बात है, उनके फॉलोअर बढ़ जाएँगे, उनको लोग मानने लगेंगे। महावीर स्वामी अगर जो आके यही बात कह दें तो उनसे लोग जुड़ जाएँगे। तो पहला हम लोगों ने रीजन ये देखा कि पोस्ट वैदिक सोसाइटी में ये चार वर्णों में जो कम्युनिटी हमारी थी वो बटी हुई थी, बहुत सारी प्रथाएँ या रिचुअल्स ऐसे चल रहे थे, बलियाँ दी जा रही थी, ठीक है, बिलीफ्स, अंधविश्वास बहुत सारे थे, मंत्र ऐसे ऐसे थे कि अब वहाँ पर धारणाएँ ये बनाई गई थी कि पंडित जी को ही मंत्र आता है और कोई अगर जो पढ़ दिया और गलत निकल गया तो उसका परिणाम बहुत बुरा होगा। अब इस डर से कोई पढ़ता ही नहीं था। तो ये सारी चीज़ें जब वहाँ पर बताई जाती थी तो इससे लोगों में एक गुस्सा पनपा। तो अब उनको लोगों को अगर जो कोई अपनी तरफ आकर्षित कर ले, जैसे गौतम बुद्ध या महावीर, तो सीधी सी बात है वो धर्म बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा। तो फर्स्ट पॉइंट हमने देखा। सेकेंड पॉइंट में हमारा लोगों का क्या है, Kshatriya reaction against the domination of the Brahmans. अभी मैं जो आपको बता के गया कि क्षत्रिय जो लोग हैं, युद्ध वो लड़ रहे हैं, राजा वो हैं, हथियार उनके पास है, सेना उनके पास है, तो उनका कहने का मतलब है कि हम सेकंड नंबर पे क्यों रहे? आप ब्राह्मण हो, आप करते क्या हो, आप क्यों फर्स्ट नंबर पे हो? मतलब हम क्यों फर्स्ट नंबर पे नहीं हो सकते? सोचो राजगद्दी लेके हम बैठे हैं, दूसरे राज्यों को हम जीत रहे हैं, जो सेना है वो मेरा सब कुछ मान रही है, तो फर्स्ट नंबर पे मैं क्यों नहीं आ सकता? अब उनको सेकंड नंबर पर बैठाया हुआ है। तो सीधी सी बात है, ये वाला गुस्सा निकलेगा। और गुस्सा कैसे निकलेगा, तो इसका आप रीजन देखेंगे, जो वर्धमान महावीर स्वामी हैं जिन्होंने जैन धर्म की स्थापना की, गौतम बुद्ध जिन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की, दोनों लोग क्षत्रिय हैं या क्षत्रिय कुल से हैं। तो सीधी सी बात है, अगर जो क्षत्रिय कुल से हैं तो अब इनके लोगों को अब ये लगेगा कि हाँ भाई कोई आ गया है जो कहता है कि ये जो चार वाला जो सिस्टम नहीं है ब्राह्मण और ये क्षत्रिय वैश्य शूद्र वाला, ये बेकार है, ये होना ही नहीं चाहिए। सारे लोग इन्फ्लुएंस हो जाएँगे, प्रभावित हो जाएँगे। और सीधी सी बात है, अगर जो किसी के फॉलोअर बढ़ने लगे, अभी के प्रेजेंट टाइम पे ले लो, इलेक्शन कौन जीतता है, जिसके फॉलोअर बढ़ते हैं, तो वहाँ पर भी उनके अगर जो फॉलोअर अगर जो बढ़ने लगे तो उनका धर्म बढ़ने लगेगा। तो गौतम बुद्ध ने भी यही चीज कही, महावीर स्वामी ने भी यही चीज कही, ठीक है। तो ये लोग क्षत्रिय क्लैन या क्षत्रिय वंश से बिलोंग करते थे दोनों लोग, ठीक है। तो ये सेकेंड पॉइंट हमने देखा। थर्ड पॉइंट क्या है? Spread of new agricultural economy in north east India and eastern UP. It means of कि पहले जो एग्रीकल्चरल जो इकोनॉमी थी वो दूसरे टाइप की चलती थी। वैदिक एज में क्या होता था कि एग्रीकल्चर या जो कृषि थी उसका प्रोडक्शन इतना ज्यादा नहीं होता था, लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ा, it means of जो आयरन है, जो लोहा है, ठीक, आयरन का यूज पहले एज अ वेपन या हथियारों के रूप में युद्ध में तो होता था, लेकिन जो हमारे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो औजार हैं, वो लोहे के नहीं बनाए जाते थे। लेकिन अगर जो आप सोच के देखें कि कोई आपकी फील्ड है या कोई भी खेत है, अब वहाँ से आप क्या कर रहे हैं, wood plough, wood plough means, wood plough means जो लकड़ी का हल आता था, उससे यहाँ पे डिगिंग की जा रही है या जुताई उसको बोलते हैं, ठीक है, वो की जा रही है। तो वो लकड़ी का है तो वो इतनी अंदर तक जाते उसको डिग नहीं कर पाएगा, अंदर तक जाके डिग नहीं कर पाएगा, तो जो सीड है या बीज है वो बहुत मतलब मॉइस्चर या आर्द्रता उसको मिलेगी ही नहीं, पानी मिलेगा ही नहीं। तो वहाँ पर क्या होगा कि उसकी प्रोडक्टिविटी, वो जो आप बीज या सीड बोएँगे तो उसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो इतनी ज्यादा नहीं होगी। लेकिन आयरन का प्लो अगर जो आ गया, मतलब लोहे के फाल वाला हल अगर जो आ गया और उससे अगर जो डिगिंग या जुताई की जा रही है तो अंदर तक मिट्टी को डिग किया जा सकता है, खोदा जा सकता है, सीड वहाँ पर डाले जा सकते हैं और प्रोडक्टिविटी अब क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो वही चीज लिखी हुई है कि spread of new agricultural economies. तो न्यू एग्रीकल्चरल इकोनॉमी मतलब नए नए जो एग्रीकल्चर या कृषि करने के जो तरीके हैं वो कहाँ पर, तो ये अगर जो इंडिया का मैप बनाऊँ तो ये वाला जो क्षेत्र है, it means of north east India. अभी हम लोग नॉर्थ ईस्ट किसको बोलते हैं, अभी जो वो सेवन सिस्टर्स हैं, असम, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, अभी उनकी बात नहीं हो रही है, अभी तुम्हारी बात हो रही है बिहार, मेनली बिहार, यूपी और झारखंड की। तो नॉर्थ ईस्ट और ईस्टर्न यूपी में नई नई टेक्निक्स, पहली बात आयरन प्लो आ गया, ठीक है, वन सेकेंड, हम्म हम्म ठीक है, अब यहाँ पर क्या आ गया, आयरन प्लो आ गया, बुलक्स आ गए। पहले क्या होता था कि हाथ से लेके अगर जो तुम्हारा हो है या कुदाल है तो हाथ से उसको खुदाई वगैरह होती थी, लेकिन अब बुलक्स मतलब बैलों की सहायता से अगर जो काम किया जाने लगा है तो प्रोडक्टिविटी बढ़नी ही बढ़नी है। फिर अब यहाँ पर क्या होता था, killing of cattle, it means of अगर जो पहले सेक्रीफाइसेस या यज्ञ होते थे तो वहाँ पर क्या होता था कि पशुओं की बलि दी जाती थी। अब वहाँ पर जो अपने यहाँ पर जो इंडिया में जो यहाँ पर बहुत सारे ट्राइबल लोग रहते थे तो वहाँ पर वहाँ पर भी बलि दी जाती थी। और जहाँ पर वैदिक लोग रहते थे, वैदिक लोग अगर जो कुरु और पांचाल, ये जो कुरु और पांचाल मैं बोल क्या रहा हूँ, it means of अगर जो आप पीछे जाएँगे या नेक्स्ट क्लास में जब आपको मैं बताऊँगा कि हमारे जो इंडिया है वो वहाँ पर 16 महाजनपद थे। अब 16 या 16 महाजनपद का मतलब क्या है, अभी बस मोटा मोटा ये समझ लो, जैसे आज के राज्य होते हैं, स्टेट होते हैं, ऐसे ही 16 स्टेट थे जिनको हम महाजनपद कहते थे। उसी में से थे ये कुरु और पांचाल। तो वहाँ पर वैदिक एज का फ्लरिशमेंट हुआ था, ये पनपी थी वैदिक एज। तो वैदिक जो लोग थे और जो यहाँ पर यूपी और बिहार का जो रीजन है, यहाँ पर जो ट्राइबल लोग थे, तो वहाँ पर क्या होता था, सेक्रीफाइसेस में पशुओं को मारा जाता था, मतलब उनकी बलि चढ़ाई जाती थी। तो इससे क्या होते थे कि पशु ही जो एनिमल हस्बेंड्री है उसका बहुत ज़्यादा लॉस हो गया, बहुत ज़्यादा वो लोग कम हो गए। अब कम हो गए तो एग्रीकल्चर में आप कैसे लगाओगे? तो सीधी सी बात है, जो ट्रेडिंग माइंड के हैं या व्यापारिक माइंडसेट के हैं, अब वो लोग ये चाहेंगे कि इनको ना मारा जाए। अब सोचो एक ऐसा इंसान आ जाए और जिसके फॉलोअर कम से कम दस लाख हैं और वो स्टेज पे खड़ा होके बोल दे कि पशुओं को मारा नहीं जाना चाहिए और दस लाख लोग मान लें उस चीज़ को, तो सीधी सी बात है अब क्या हो जाएगा, ये जो वैश्य लोग हैं और सारे लोग कहेंगे बहुत अच्छा बहुत अच्छा, क्योंकि अब क्या है कि पशुओं को मारा नहीं जाएगा, क्योंकि इसकी बात मान लेंगे, इसके फॉलोअर जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। अब अगर जो पशुओं को नहीं मारा जाएगा तो उनको एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में लगाया जाएगा, जिससे कि प्रोडक्शन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो किलिंग ऑफ कैटल्स बंद कर दिया गया, या बंद क्यों कर दिया गया? क्योंकि गौतम बुद्ध ने ये बोला, महावीर जैन ने ये बोला कि पशुओं को मारा नहीं जाना चाहिए। और उसके पीछे सिर्फ ये नॉन वायलेंस या अहिंसा वाला रीजन नहीं था, ये इकोनॉमी वाला भी रीजन था कि पशु जो हैं बहुत कम होते जा रहे थे और एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज में उनकी जरूरत थी। तो ये वाला पॉइंट हो गया। अब कोई जो शहर है वो शहर कैसे बनता है, ठीक है, अब इसका हाँ वन सेकेंड, ठीक। अब देखिए कोई भी शहर कैसे बनता है, तो शहर ऐसे बनता है अगर जो सीधी सी बात है कि एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, ठीक, एग्रीकल्चरल अगर जो प्रोडक्शन जो है वो अगर जो ज़्यादा हो जाए, सीधी सी बात है जब तक एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं होगा, जैसे कि मैं इतना ही उगाता हूँ कि मेरा पेट भर सके, तो सीधी सी बात है आप भी, आप कोई दूसरा काम कर ही नहीं पाओगे, आपको भी अन्न उगाना पड़ेगा क्योंकि आपका पेट भर सके। तो इसका मतलब सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज यहाँ पर होंगी ही नहीं, ठीक। मतलब प्राइमरी एक्टिविटी, प्राइमरी एक्टिविटी का मतलब क्या है, एग्रीकल्चर वाली। लेकिन मैं क्या करूँ, मैं अभी इतना प्रोडक्शन एग्रीकल्चर का कर लेता हूँ कि मैं अपनी फैमिली का पेट भर लेता हूँ, और बचा हुआ वाला मैं क्या सरप्लस जो है, जिसको सरप्लस बोलते हैं या जो ज्यादा है, उसको मैं मार्केट में बेच देता हूँ। अब मार्केट में बेच देता हूँ तो वो तुम तक पहुँच गया, इसका मतलब अब तुम भी उससे पेट भर सकते हो। तो अब तुमको एग्रीकल्चरल एक्टिविटी करने की जरूरत नहीं है, तुम अब दूसरा काम कर सकते हो। जैसे कि तुम, आप क्या करो कि फावड़ा बनाओ, ठीक, आपने फावड़ा बनाया, फावड़ा हमको दिया, हमने उसको अपनी फील्ड में और यूज किया और प्रोडक्शन और किया, और हमने बदले में आपको क्या दे दिया, अनाज दे दिया। तो अब क्या है, ये एग्रीकल्चरल सरप्लस अगर जो ज्यादा हो गया तो अब क्या है कि आप क्या करेंगे, सेकेंडरी एक्टिविटीज में लग जाएँगे। सेकेंडरी एक्टिविटीज का मतलब क्या है कि आप हो बना रहे हैं, प्लो बना रहे हैं, इसका मतलब हल बना रहे हैं, कुदाल बना रहे हैं या दूसरे इंस्ट्रूमेंट बना रहे हैं, इसमें आप लग सकते हैं। तो फिर क्या हुआ कि एग्रीकल्चरल जो एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्शन है ये यहाँ पर क्या हो गया, ये यहाँ पर बढ़ गया, ठीक है। वन सेकेंड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ कि एग्रीकल्चरल जो सरप्लस है वो बढ़ गया। अब एग्रीकल्चरल अगर जो प्रोडक्शन बढ़ेगा तो सीधी सी बात है कि सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज भी बढ़ जाएँगी, सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज भी बढ़ जाएँगी। तो हमको क्या करना पड़ेगा, सिक्कों या कॉइन्स का यूज करना पड़ेगा कि अब ट्रेडिंग होगी, ट्रेडिंग होगी। जैसे अभी पिछली बार यूपीएससी में क्वेश्चन आया था कि बताइए बार्टर सिस्टम किसे कहते हैं। तो बार्टर सिस्टम का मतलब क्या होता है, पहले जब कॉइन या मुद्राएँ नहीं चलती थी तो तब हम लोग क्या करते थे, जैसे मेरे पास टमाटर है, आपके पास सेब है, तो हमने अपना टमाटर आपको दे दिया और बदले में आपसे क्या, जो सेब है, एप्पल है, वो ले लिया। इस सिस्टम को बोलते थे बार्टर सिस्टम। तो अब क्या हो गया, वो जो बार्टर सिस्टम है वो ट्रेड को इतना ज़्यादा नहीं बढ़ाता है। अब अगर जो आप लोग इकोनॉमी पढ़ेंगे तो इकोनॉमी में ये चीज़ सीखेंगे, इसमें बहुत सारे पॉइंट होते हैं कि बार्टर सिस्टम में।
तो इत, बस इतना सा मोटा मोटा जान लो कि बार्टर सिस्टम से ट्रेड इतना जल्दी नहीं बढ़ता है। तो अगर जो बार्टर सिस्टम की जगह अगर जो कॉइन या मुद्रा आ जाए तो उससे ट्रेड ज़्यादा जल्दी बढ़ जाएगा। तो वहाँ पर क्या हो गया कि पंच मार्क्ड कॉइन्स, पंच मार्क्ड, ये मैंने ये क्यों लिखा कि पंच मार्क्ड, पंच मार्क्ड का मतलब अभी जो कॉइन बनाए जाते हैं वो पंच मार्क्ड नहीं होते हैं। पहले जो कॉइन बनाए जाते थे कि जैसे कि कॉपर का बनाया गया, सिल्वर का बनाया गया, तो एक कॉइन बनाया गया और उस पर मोहर मार दी गई, तो वही हो गया मार्क, मार्क कर दिया गया कि मतलब राजा का नाम या कुछ। तो उन कॉइन्स को बोलते थे पंच मार्क कॉइन्स। तो वहाँ पर पंच मार्क कॉइन्स चलेंगे। अब तो पंच मार्क जब कॉइन्स चलने लगे तो ट्रेड अपने आप बढ़ने लगेगा, कॉमर्स अपने आप बढ़ने लगेगी। जब ट्रेड और कॉमर्स बढ़ने का मतलब ही है सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज जो हैं वो अपने आप क्या होने लगेंगी, अपने आप बढ़ने लगेंगी। अब अगर जो सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज बढ़ने लगी तो इसका मतलब ये सिटी या शहर बन गया। अगर जो मैं पूछूँ कि सिटी या शहर की डेफिनेशन क्या होती है, तो सिंपल सी बात है, 2011, 2011 के सेंसस या जनगणना में जो डेफिनेशन दी गई है वो डेफिनेशन ये दी गई है कि हम शहर उसको कहते हैं जहाँ की 75% से ज़्यादा पॉपुलेशन सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज़ में लगी हो। फिर उसके और भी कुछ चीज़ें हैं कि उसकी डेंसिटी 400 से ज़्यादा हो, या मैं उस पर नहीं जाता हूँ, लेकिन इसका मतलब शहर उसी को हम बोल देंगे जिसकी 75% से ज़्यादा पॉपुलेशन सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज़ पे लगी हो। ठीक, अब अब ये भी टॉपिक मैं समझा सकता हूँ कि सेकेंडरी एक्टिविटी किसे कहते हैं या टर्सरी एक्टिविटी किसे कहते हैं, ये किसी और दिन हम लोग समझेंगे। ठीक है, तो सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज इसका मतलब वहाँ पर बढ़ने लगी, वो सिटीज बन गए। अब शहर जब बढ़ने लगे तो कौन-कौन से शहर थे, तो बहुत सारे उस टाइम पर शहर थे, कौशाम्बी, कुशीनगर, वैशाली, जो मैंने अभी आपको बोला नहीं था कि ये महाजनपद, ये देखिए कि कुरु, मत्स्य, सूरसेन, वत्स, पांचाल, ठीक है, मगध, ये मैं 16 महाजनपद थे। तो ये जो ये क्या है, ये शहर ही हैं, ठीक है, ये उस टाइम पर फ्लरिश हो गए, सिटी बन गए। ठीक है, अब ये अगर जो सिटी बन गए तो सीधी सी बात है, मैंने अभी आपको क्या बताया था, अगर जो वैश्य होगा कोई, वैश्य का मतलब जो ट्रेडिंग से जुड़े हुए जो लोग होंगे तो उनको सबसे ज्यादा फायदा होने लगेगा। अब अगर जो वैश्य लोगों को फायदा हुआ, वैश्य लोगों के पास अगर जो पैसे बहुत सारे आ गए तो वो कहेंगे हम तीसरे नंबर पर क्यों रहें, थर्ड नंबर पर क्यों रहें, मेरे पास पैसा है, पैसा का मतलब मेरे पास पावर है, हम थर्ड नंबर पर क्यों रहें, हम फर्स्ट नंबर पर क्यों ना रहें। तो सीधी सी बात है, ये वैसे लोग अपोज करने लगेंगे। किसका, वैदिक एज में जो बताया गया है या ब्राह्मणों का। अब उनका अगर जो अपोज करने लगेंगे और जो उनका साथ देगा, जैसे कि गौतम बुद्ध या महावीर जैन, इन लोगों ने मतलब इनको समझाया कि वर्ण व्यवस्था खराब है, ऐसा ऐसा है, तो सीधी सी बात है सारी पॉपुलेशन उन्हीं की तरफ मुड़ जाएगी और ये जो धर्म है अपने फ्रंट पे आ जाएँगे। तो ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं क्या जो हमारी ब्राह्मणिकल लॉ बुक्स हैं, ब्राह्मणिकल लॉ बुक्स का मतलब है जो ब्राह्मण लोगों की कानूनी किताबें हैं। कानूनी किताबों का मतलब क्या? कानूनी किताबों का मतलब ब्राह्मण लोगों में कुछ बुक्स लिखी गई, जस्ट लाइक एज मनुस्मृति। तो उसमें क्या कहा गया है कि शादी कैसे करनी चाहिए, कन्या कैसी होनी चाहिए, डॉवरी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो इस टाइप की जितनी चीज़ें हैं उनको हम धर्मसूत्र बोल देते हैं। तो भाई धर्मसूत्र में सीधा सीधा ये बोला गया है, क्या बोला गया है? Lending money at an interest गलत है, मतलब ब्याज पर पैसा देना क्या है, गलत है। अब अगर जो ब्याज पर पैसा देना गलत है तो इससे सबसे ज्यादा मतलब आहत या सबसे ज्यादा सैडनेस किसको आएगी, वैश्य को, क्योंकि उसका ट्रेडिंग या ट्रेड ही इस पे पूरा डिपेंड है। तो ये सारी चीजें थी। वैश्य दुखी, शूद्र वैसे ही दुखी है क्योंकि वो सबसे नीचे है, वो तो चाहता ही है कि कोई हमको मिल जाए पार लगा दे मेरी, वैसे दुखी है। क्षत्रिय कह रहा है कि मैं राजा हूं, मेरे पास सेना है, हम सेकंड नंबर पर क्यों रहें। तो अगर जो तीन लोग नीचे के तैयार हैं और कोई अगर जो आ, आ, सामने से आ जाए, गौतम बुद्ध या महावीर जैन या दूसरा कोई भी जो कि कहे कि वर्ण व्यवस्था गलत है, वैदिक टाइम पर जो रिचुअल्स, सेक्रीफाइसेस, ये जो यज्ञ होते हैं या ये चीजें गलत हैं, तो सीधी सी बात है सारे लोग उधर मुड़ जाएंगे। अगर जो मुड़ जाएंगे it means of उसका ओरिजिन हो जाएगा या वो भारत के लैंड पर अपना दबदबा बना लेगा और उसका इमरजेंस हो जाएगा। तो हम लोगों ने बहुत ही शॉर्ट वे में ये देखा है, हमको बात तो आगे और भी करनी थी बट यहाँ पर बस थोड़ा सा हम लोग और देख लेते हैं, बस बहुत थोड़ा सा, यहाँ मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा अदरवाइज ये जो जैसे कि मैं इसके बाद क्या पढ़ाने वाला था, गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ाने वाला था कि उनका जन्म कब हुआ, उनके फादर कौन है, उनकी मदर कौन है, वाइफ, सन, ठीक है। ये ये जैसे क्वेश्चन बहुत आते हैं कि ये जो है महाभिष्क्रमण किसे कहते हैं, ठीक है, ये और उसके बाद देखिए धर्म चक्र प्रवर्तन किसे कहते हैं, महापरिनिर्वाण किसे कहते हैं। तो गौतम बुद्ध या बुद्धिज्म जो है बहुत बड़ा टॉपिक है, इस पे हम लोग क्या करेंगे किसी और दिन बहुत अच्छे से बैठ के तैयारी करेंगे। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।